अगर आप भी सोना और चांदी पहनने और खरीदने के शौकीन हैं तो ये खबर अब आपके लिए है। आज आपको इस वीडियो में बताएंगे कि सोना और चांदी के दाम में कितनी गिरावट आई है।
शादी विवाह के लिए सोना व चांदी के खरीदारों के लिए बड़ी खबर। आपको बता दें, आज सराफा बाजार खुलते ही सोने व चांदी के दामों में बेहतरीन बदलाव देखने को मिले हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, यदि आप भी काफी समय से शादी विवाह के लिए सोने व चांदी के गहने बनवाने का इंतजार कर रहे थे तो आज आप सभी के लिए बड़ी खबर है। जैसे ही अमेरिका से फेड मीटिंग की खबर आई, ब्याज दरों में कटौती हुई, उसके बाद लगातार सोने व चांदी की चाल बदलती दिख रही है। जहां कल सुबह बाजार खुलते ही सोने व चांदी के दामों में जोरदार गिरावट आई थी और सोने की कीमतें तीन सौ रुपए, वहीं चांदी की कीमतें पाँच सौ रुपए से ज्यादा सस्ती हुई थी। वहीं शाम होते होते सराफा बाजार बंद होते होते सोने व चांदी के दामों में बड़ा बदलाव देखने को मिला था। साथ ही आज सुबह सराफा बाजार खुलते ही सोने व चांदी के दामों में फिर से परिवर्तन देखने को मिला है। चलिए जान लेते हैं आज अट्ठारह कैरेट, बाईस कैरेट और चौबीस कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज 1 तोला सोने का ताजा भाव क्या है। सारी बातें जानेंगे बिल्कुल विस्तार से, लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव हैं। दोस्तों, देखा जाए तो लगातार सोने व चांदी के दामों में बेहतरीन उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। जहां कल सुबह सराफा बाजार खुलते ही सोने व चांदी के दामों में गिरावट आई थी। सोना तीन सौ रुपए से ज्यादा सस्ता हुआ था, वहीं चांदी में पाँच सौ रुपए तक की गिरावट आ गई थी। लेकिन शाम होते होते सोने व चांदी के दामों में तेजी आई थी। ऐसे में देखा जाए तो आज सराफा बाजार में एक ग्राम चांदी का भाव अठासी रुपए इक्यानबे पैसे है, आठ ग्राम चांदी का भाव सात सौ ग्यारह रुपए तैतीस पैसे है, दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ नवासी रुपए एक पैसे है, सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार आठ सौ इक्यानबे रुपए है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव अठासी हजार नौ सौ सत्रह रुपए है। दोस्तों, आपको बता दें चांदी के दामों में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। जहां एक समय पहले चांदी के दाम अठासी हजार पार किए, लेकिन फिर से चांदी के दामों में गिरावट आई। आज फिर से चांदी के दाम अठासी हजार नौ सौ सत्रह रुपए पहुंच गए हैं। वहीं आपको बता दें आज भी एक किलो चांदी में चार सौ निन्यानबे रुपए की तेजी आई है। लेकिन आपको बता दें सोने व चांदी के जानकारों का कहना है अगले सप्ताह सोने व चांदी के दामों में गिरावट आएगी, क्योंकि फेड की मीटिंग के बाद बाजार को ऐसा लगने लगा है कि शायद अमेरिका आने वाले दिनों में ब्याज दरों में फिर से कटौती करे, जिसके कारण इस सप्ताह सोने व चांदी के दामों में गर्मी देखने को मिली है। लेकिन जानकार बताते हैं आने वाले समय में सोने व चांदी के दामों में नरमी आएगी, क्योंकि अभी त्योहारी सीजन आने वाला है। लोग सोने व चांदी की अच्छी खरीदारी करेंगे, जिसके चलते यदि भाव बहुत ऊपर हुए तो सोने व चांदी की खरीदारी कम पड़ जाएगी। इसलिए सरकार भी कोई ऐसा सोने में प्रावधान लाएगी कि धनतेरस दीपावली तक सोने व चांदी के दाम थोड़ा कम हो, जिससे आम जनता भी सोने व चांदी के गहने धनतेरस, दीपावली या फिर शादी विवाह के लिए बनवा सके। इस विषय में आपकी क्या राय है? सरकार को कोई बड़ा फैसला लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें। चलिए अब जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। आज भारतीय सराफा बाजार में अट्ठारह के रेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव छह हजार दो रुपए है और दस ग्राम सोने का भाव साठ हजार बीस रुपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज बाईस के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। दोस्तों आपको बता दें सोने के दामों में लगातार तेजी जारी है और आज भी सोना महंगा हुआ है, क्योंकि इस सप्ताह शुरुआती दिनों में सोने के दामों में गिरावट आई थी, लेकिन जैसे ही फेड की मीटिंग का फैसला आया उसके बाद सोने के दामों पर भी बूस्टर डोज लगा और सोने व चांदी के दाम ऊपर की ओर जाने लगे हैं। देखा जाए तो आज 22 के रेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव बहत्तर सौ इकतीस रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव सत्तावन हजार आठ सौ अड़तालीस रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव बहत्तर हजार तीन सौ दस रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख तेईस हजार एक सौ रुपए है। दोस्तों पिछले सप्ताह की अपेक्षा इस सप्ताह सोने के दामों में तेजी देखने को मिली है और आज भी 10 ग्राम में पाँच सौ नब्बे रुपए सोना महंगा हुआ है। साथ ही आपको बता दें आपको इंक्लूडिंग जीएसटी चौहत्तर से पचहत्तर हजार सोने के भाव पड़ेंगे, क्योंकि आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ नौ रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव उनसठ हजार दो सौ बहत्तर रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव चौहत्तर हजार नब्बे रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख चालीस हजार नौ सौ रुपए है। आपको बता दें जब आप सोने के गहने बनवाने जाएंगे और इस भाव पर जीएसटी लगेगा तो आपको पचहत्तर से छिहत्तर हजार रुपए सोने का भाव पड़ेगा। चलिए अब जान लेते हैं आज भारत के कुछ प्रमुख शहरों में सोने के ताजा भाव क्या हैं। आज लगभग सभी राज्यों में सोने के दामों में तेजी देखने को मिली है। आज लखनऊ में एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार चालीस रुपए है। मुंबई में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार एक सौ बावन रुपए है। दिल्ली में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार एक सौ बावन रुपए है। जयपुर में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार बाईस रुपए है। कानपुर में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार चालीस रुपए है। पटना में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार एक सौ बीस रुपए है। चंडीगढ़ में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार दो सौ बारह रुपए है। रायपुर छत्तीसगढ़ में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार दो सौ बावन रुपए है। हैदराबाद और बेंगलोर में आज एक तोला सोने का भाव चौहत्तर हजार एक सौ सत्ताईस रुपए है। तो दोस्तों ये थे कुछ प्रमुख शहरों के सोने के भाव। यदि आपको अपने शहर का आज का ताजा भाव जानना है तो कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एक प्यारा सा लाइक करके वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर।